तो नमस्कार दोस्तों, आपके YouTube channel TargetwithVikash में आपका स्वागत है। आज हम लेकर आए Static GK का पार्ट टू। आज जो टॉपिक मैं क्लियर कराऊंगा वो नियुक्ति कराऊंगा, ठीक है। टॉपिक वाइज मैं पर डे आपको वीडियो प्रोवाइड करा रहा हूं। कल मैंने आपको जो वीडियो प्रोवाइड कराया था वो महत्वपूर्ण हवाई अड्डे के करा दिए थे। आज मैं टॉपिक टू लेकर आया हूं नियुक्ति, और ये उन सभी छात्राओं के लिए है जो Allahabad High Court Group C and D and VDO re exam and SSC GD की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उन सभी के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो रहने वाला है। Static GK अपडेटेड मैं Static GK करा रहा हूँ, तो आप सभी लोग हमारे साथ बने रहें और अपनी तैयारी करते रहें और अपने आप को चेक करते रहें कि कितने क्वेश्चन आपके आ रहे हैं। जितने भी नए यूज़र हैं हमारे चैनल पे, नए जुड़ रहे हैं, वो सभी लोग हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज मुश्किल है, कल थोड़ा बेहतर होगा। आज मुश्किल है, कल थोड़ा बेहतर होगा। बस उम्मीद मत छोड़ना, भविष्य जरूर बेहतरीन होगा। बस उम्मीद मत छोड़ना, भविष्य जरूर बेहतरीन होगा। तो यहाँ पे आज हम जो क्वेश्चन लेकर आए हैं वो नियुक्त से रिलेटेड लेकर आए हैं। यहाँ पे सबसे पहले क्वेश्चन पूछा गया आपकी स्क्रीन पर है, किस राज्य के, किस राज्य के राज्यपाल की राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त होती है, पर किसकी सलाह से होती है, किसकी सलाह से होती है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इन ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा ये आपको बताना है। तो प्रधानमंत्री की, उप राष्ट्रपति की, या मुख्यमंत्री से, या मुख्य न्यायाधीश से। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, प्रधानमंत्री की सलाह से। क्वेश्चन नंबर टू आपकी स्क्रीन पर आप लोग देख सकते हैं, राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे देता है। हमें ये पूछा गया है क्वेश्चन, जो राष्ट्रपति होता है वो अपना त्यागपत्र किसे देता है, तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा उपराष्ट्रपति को देता है। राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसको देगा, उपराष्ट्रपति को देगा। तो सी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री आपकी स्क्रीन पर आप सभी लोग देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा है निम्नलिखित में से कौन सी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा नहीं की जा सकती। निम्नलिखित में से कौन सी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा नहीं की जा सकती है। तो जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, लोकसभा के अध्यक्ष। कौन सा, लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा नहीं की जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर आपकी स्क्रीन पर, भारत के प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है। भारत के प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। तो बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव आपकी स्क्रीन पर आप सभी लोग देख सकते हैं, हटाने के लिए भारत के राष्ट्रपति के खिलाफ महाभियोग के आरोप को प्राथमिकता दी जा सकती है? तो क्वेश्चन नंबर फाइव का ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, संसद के दोनों सदनों, संसद के दोनों सदनों के द्वारा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स आपकी स्क्रीन पर, यदि राष्ट्रपति के पद पर रहते हुए, यदि राष्ट्रपति के पद पर रहते हुए मृत्यु हो जाती है तो उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के पद पर अधिकतम कितनी अवधि के लिए कार्य कर सकता है? अगर राष्ट्रपति अपनी पोस्ट पे बैठा हुआ है और उसकी डेथ हो जाती है तो जो उपराष्ट्रपति होता है उसका कार्यबल, कार्यभार जो होगा वो कितनी अवधि तक चला सकता है? तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी हो जाएगा, छः महीने तक। क्या छः महीने तक उपराष्ट्रपति राष्ट्र का पद संभाल सकती है? ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन आपकी स्क्रीन पर, कार्यालय में प्रवेश करने से पहले भारत के राष्ट्रपति को पद की शपथ कौन दिलाता है? ठीक है, पूछ रहा है राष्ट्रपति को पद की शपथ कौन दिलाता है? तो आपका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो ए हो जाएगा, मुख्य न्यायाधीश दिलाते हैं। कौन दिलाता है? मुख्य न्यायाधीश दिलाते हैं। आप सभी लोगों को क्या करना है, हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लेना है, जिससे कि हम आपको Allahabad High Court के and group C and group D and SSC GD and VDO re exam की जो भी प्रिपरेशन कर रहे हैं उसकी हिंदी, रीजनिंग, जीएस की वीडियो प्रोवाइड पर डे करा रहा हूँ। Static GK के भी मैं टॉपिक वाइज क्लियर कर रहा हूँ, करा रहा हूँ। आप सभी लोग करते रहें। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट आपकी स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से किसे भारतीय संघ के एक कैबिनेट मंत्री का दर्जा प्राप्त है? तो इसका कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, योजना आयोग के उपाध्यक्ष को। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन आपकी स्क्रीन पर आप सभी लोग देख सकते हैं, एक व्यक्ति जो संसद का सदस्य नहीं है, एक व्यक्ति जो संसद का सदस्य नहीं है उसे राष्ट्रपति द्वारा अधिकतम कितनी अवधि के लिए मंत्री के रूप में नियुक्त किया जा सकता है? तो जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो क्या ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? जिसको भी पता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करें अपना आंसर, जिससे हमें पता चले कितने छात्रों के कितने क्वेश्चन आ रहे हैं। ठीक है, आप आपको आता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं आंसर। तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, डी छः माह, छः माह क्या हो जाएगा? छः माह करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन हो गया। क्वेश्चन नंबर टेन, आपको इसकी पीडीएफ भी फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी, नीचे लिंक प्रोवाइड कर दी जाएगी, उस लिंक के थ्रू आप मेरे व्हाट्सएप ग्रुप पे एंड टेलीग्राम चैनल पे जुड़ सकते हैं।
कार्यालय में प्रवेश करने से पहले, कार्यालय में प्रवेश करने से पहले भारत के राष्ट्रपति को पद की शपथ कौन दिलाता है? अभी मैंने क्वेश्चन कराया था, आप सभी लोगों ने किया है, ठीक है। ये यहाँ पे रिपीटेड क्वेश्चन है, तो ये जहाँ तक देख सकते हैं मैंने ये तीन क्वेश्चन करा दिए गए हैं, ठीक है। उसके बाद में जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है वो आपकी स्क्रीन पर आएगा और उसका आंसर आप सभी लोग देंगे। जितने भी नए यूज़र हमारे चैनल पे देख रहे हैं, जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें एंड लाइक करना ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर टेन जो है, विधान परिषद से राज्यसभा को अलग करने की सुविधा है। तो क्या सुविधा है? इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए ऑप्शन हो जाएगा, महाभियोग की शक्ति है। क्या है? महाभियोग की शक्ति है। क्वेश्चन नंबर इलेवन आपकी स्क्रीन पर, लोकसभा अध्यक्ष द्वारा चुना जाता है। तो लोकसभा अध्यक्ष द्वारा चुना जाता है, किसे चुना जाता है? तो आपका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो डी हो जाएगा, लोकसभा के सदस्य, लोकसभा के सदस्य। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संघ के भीतर एक नया राज्य बनाने की शक्ति रखता है? तो कौन रखता है? आपका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो बी, राष्ट्रपति रखता है। कौन? राष्ट्रपति रखता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देख सकते हैं, निम्नलिखित में से किसके पास यूपीएससी के सदस्य की संख्या तय करने वाले नियम और कानून बनाने का संवेद अधिकार है? तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, आप लोगों को पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। एक सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, राष्ट्रपति। क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, राष्ट्रपति हो जाएगा। आप लोग देख सकते हैं क्या हो जाएगा करेक्ट ऑप्शन, राष्ट्रपति, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपकी स्क्रीन पर, केंद्रीय मंत्री परिषद द्वारा, केंद्रीय मंत्री परिषद द्वारा नियुक्त किया जाता है। तो किसे नियुक्त किया जाता है? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आपका बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, प्रधानमंत्री की सलाह पर भारत के राष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आप लोग देख सकते हैं, राष्ट्रपति किसकी लिखित सलाह पर आपातकाल की घोषणा कर सकते हैं? ठीक है, तो किसकी सलाह से कर सकते हैं? क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का जो करेक्ट ऑप्शन है वो आपका बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, प्रधानमंत्री। बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन होगा प्रधानमंत्री। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटीन, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों को किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो किसके द्वारा किया जाता है? 16 का जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, राज्यपाल के द्वारा। किसके द्वारा? राज्यपाल के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 17, यूपीएससी के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? तो यूपीएससी के अध्यक्ष, यूपीएससी के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो ए ऑप्शन हो जाएगा, राष्ट्रपति करता है। कौन? राष्ट्रपति करता है। 18 क्वेश्चन, यहाँ पे उपराष्ट्रपति के खिलाफ महाभियोग की कार्रवाई शुरू की जा सकती है। तो यहाँ पे इसका ऑप्शन करेक्ट है वो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, केवल राज्यसभा में, केवल राज्यसभा में ही की जा सकती है। क्वेश्चन नंबर 19, भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति होती है। भारत की मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति होती है तो इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, राष्ट्रपति के द्वारा होती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 20 आपकी स्क्रीन पर, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, चार ऑप्शन से जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा उस पर आप लोगों को टिक लगाना है। तो यहाँ पे दिया गया है भारत के मुख्य न्यायाधीश, ए ऑप्शन, बी ऑप्शन राष्ट्रपति, सी ऑप्शन प्रधानमंत्री, डी ऑप्शन गृह मंत्री। तो बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। कौन सा? बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, राष्ट्रपति। क्या राष्ट्रपति? क्वेश्चन क्या था फिर से आप लोग एक बार सुन लीजिए। भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। टॉपिक पहली जो स्टडी जीके की जो वीडियो में प्रोवाइड करा चुका हूँ, प्लेलिस्ट में आप जाकर देख सकते हैं, वो महत्वपूर्ण हवाई अड्डे थी। आज जो मैंने कराई है वो नियुक्त कराई है। कल मैं आपको जो लेकर आऊँगा वो महत्वपूर्ण सीमाएं लेकर आऊँगा और 2000 जनगणना, 2011 की जनगणना भी Static GK में दो टॉपिक आपकी कल मैं क्लियर कराऊंगा और आपकी हिंदी की, जीके की और इंग्लिश की वीडियो मैं प्रोवाइड कर चुका हूं और नेक्स्ट लेक्चर में आपको लेकर आऊँगा और इसकी भी पीडीएफ आपको मेरे नीचे लिंक दी जाएगी, उस लिंक के थ्रू आप जुड़ जाएंगे तो उसकी पीडीएफ भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आप सभी लोग तैयारी करते रहिए और लगे रहिए, ठीक है। रुकावटें आती रहीं, रुकावटें आती हैं सफलता की राहों में, ये कौन नहीं जानता, फिर भी वह मंजिल पा ही लेता है जो हार नहीं मानता। क्या बता रहा है? रुकावटें आती रहती हैं सफलता की राहों में, ये कौन नहीं जानता, फिर भी वह मंजिल पा ही लेता है जो हार नहीं मानता। तो आप लोगों को अपनी हार नहीं माननी है, रेगुलरिटी रखना है, कंटिन्यूस आपको पढ़ाई करनी है। अगर आप छः घंटे पर डे they रहे हैं तो वो छः घंटे आपको कंटिन्यू अपनी पढ़ाई को देना है, क्योंकि अगर आप अपनी राह से भटक गए तो अपनी सक्सेस से भटक जाएंगे। और वो सक्सेस क्या है, अगर आप Allahabad Allahabad high court group C and D की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वो आपकी राह है, उस पर आप लोग जब तक आपको सिलेक्शन नहीं मिल जाता तब तक आप अपने लगे रहेंगे। तो सभी छात्राओं से मुझे निवेदन है, आप अपनी पढ़ाई पे कंसंट्रेट रहें और मेरे साथ जुड़े रहें। हमारे चैनल को अभी लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद।